क्या आप जानना चाहते है रम पीने के फाइदे क्या है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर हो क्योंकि आज हम आपको पताएंगे रम पीने के फाइदे और बेनिफिट बहुत से लोग सराप दारू या बीर का सेवन करते है और बहुत कम लोग कम पीते है क्योंकि रम बहुत ज्यादा गरम होती है इसलिए हम उसको गर्मी के मौसम में और ना ही बरसात के मौसम में पीते है हम केवल इसे ठंडी के मौसम में या जाड़ो के मौसम में ही पीते है आखिरकर रम के फाइदे क्या है दारू या बियरकम कबले आजके इस वीडियो में हम आपको रंपीने के फाइदे बताएंगे जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि सर्दियों के मौसम में लोग रंपीना क्यूंज ज्यादा पशंद करते है हम आपको एक बात जरूर कहेंगे कि हम यहाँ पर किसी को भी रम पीने के लिए प्रयरीत नहीं कर रहे है और इस विडियो में आपको जो जानकरी दी जाएगी वो केवल आपकी general knowledge के लिए है और हम कभी भी किसी को रम पिना या किसी भी तरीका का सरापकर सेवन करने को कभी भी नहीं कहेंगे क्योंकि इसके नुक्सान बहुत ज्यादा है और जानले बाहते है तो चलिए फ्रेंड्स आपकी जनरल नोलेज बनाने के लिए आज हम आपको रम पिने के कुछ दिल्चप सफाई दे और बेनिफिट्स बताते है जो आज तक बहुत से लोगों को पता नहीं है दोस्तों सरीदियों की मौसम में या ठंडिका मौसम में लोग रम इसलिए पीते है किमकि उनको सरीदिय जुखाम हो जाते है जिसके बज़े से वो लोग बहुत ज्यादा प्रिलसान रहते है और उनको रात में अच्छे से नीद नहीं आती है और ना ही वो अपना काम पर ध्यान लगा पाते है लेकिन अगर आप रम का एक या दो पैक रात को सोने से पहले गरम पानी में मिला कर पियेंगे तो आपको बहुत ज्यादा फाइदे होगा और जब आप सुबा उठेंगे तो आप देखेंगे कि आपका सर्दी और जुखाम में काफी ज्यादा कमी आ गई है सर्दी और जुखाम को ठीक करने के लिए रम पीने का सही तरीका ये होगा कि आप एक गिलास में हलका सा गुन गुना पानी डाल दीजिए और इसमें एक या दो धक्कन रम बिला कर आप उसको पीलीजिए जब आप सोने के लिए जाएंगे तो आप अपने सर पर कंबल ओड़ कर सो जाएए और कोसिस करें कि आप अपना पूरा सरीर को कंबल से ढख लिजिए ताकि आपके सरीर की गर्मी ज्यादा से ज्यादा बाहर निकल पाए और आपका जुखाम जल्दी ठीक हो पाए सर्दी जुखाम को ठीक करने के लिए आप कभी भी रम को ठंडी पाणी के साथ बिलकुल भी ना पिए क्योंकि इससे आपको कोई भी फायते नहीं होगा और उसका नुकसान आपको भरना पड़ेगा क्योंकि ठंडा पाणी पीने से आपका सर्दी और जुखाम और भी ज्यादा बढ़ जाएगी और आपकी तकलिफ कम होने के बज़ाई और ज्यादा खराब हो जाएगी इसलिए दोस्तो रमपीनी के सरी तरीका यह है कि आप इसे गरम पाणी में मिला कर पिए और एक या दो पैक से ज्यादा बिलकुल भी नहीं पिए किमकि यह फिर आपके दबाई के लिए नहीं काम करेगा अगर आप ज्यादा पिएंगे तो यह आपके सर्दी और जुखाम को और भी ज्यादा खराब कर सकता है दोस्तों ठंड के मौसम में आपको पता ही है कितनी ज्यादा ठंड लगती है कि घर से बाहर निकलने का मन ही नहीं करता आप अपने घर पर ही कंबल से बाहर निकलने का आपको मन नहीं करता होगा क्योंकि ठंडी इतनी ज्यादा होती है अगर आप उत्तरगंड या दिली में रहते है तो आपका पता ही होगा कि यहां सर्वी कितनी ज्यादा तेज होती है और हमारी तो हालत ही खराब हो जाती है लेकिन क्या आपको पता है कि ठंड के मौसम में अगर आप कम पीते हैं तो आपके सरी में गर्माइट शुरू है जाती है और आपके सरी को ठंड से लड़ने की ताकत मिल जाती है और आपको बहुत कम ठंड लगती है इसलिए ज्यादा से ज्यादा लोग सरी के मौसम में रम पीना ज्यादा पसंद करते है बियार के मुकाबले क्योंकि बियर उतना गरम नहीं होता लेकिन रम बहुत ज्यादा गरम होती है अगर आपको बहुत ज्यादा ठन लग रही है तो आप एक पैक रम पी सकते है जिससे कि आपके सरी में गर्माट पैदा होना शुरू जाएगी और आपको बहुत कम ठन लाएगी दोस्तो एक बार फिर हम आपसे कहेंगे हम किसी को भी प्रेडित नहीं कर रहे है रम पीने के लिए क्योंकि किसी भी तरीके का सराब दारू बियर पिना आपके सहित के लिए बहुत ज्यादा हनिकारग होता है ये केबल आपके जानकारी के लिए है तो आप कभी भी सराब और बियर कसेवर ना करे तो फ्रेंस यही था रम पीने के फाइदे और बेनेफिट हम उम्मीद करते हैं कि आपको पता चल गया होगा रम पीने के फाइदे क्या होते है अगर आप उसको दवाई की तरह इस्तेमाल करोगे तो ये जरूर फाइदे देगा अगर आपको ये वीड में तब तक के लिए हिल्दी रहे खुश रहे टेक क्यार